नमस्कार मित्रों, मैं पंडित चंद्रेश कौशिक आज आपके लिए लेकर आया हूं ज्योतिष की एक नई सीरीज, जिसमें हम बात करेंगे मेष से लेकर मीन तक की विभिन्न राशियों के लिए वर्ष 2025 का वार्षिक राशिफल कैसा रहेगा। मित्रों, इस राशिफल के माध्यम से हम चर्चा करेंगे कि वर्ष 2025 में आपके जीवन में किस प्रकार की उपलब्धियां प्राप्त होंगी और किस प्रकार की परेशानियां आएंगी। इसी के साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि वर्ष 2025 में आपको किस प्रकार की समस्याओं और परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, जिसके लिए इन विपत्तियों से बचने के लिए आपको क्या ज्योतिषी उपाय किए जाने चाहिए। वर्ष 2025 के इस वार्षिक राशिफल को हमने 12 वीडियो में तैयार किया है, जिसमें हमने मेष से लेकर मीन तक की राशियों का फलादेश किया है। इस राशिफल को तैयार करने में हमने जनवरी से लेकर दिसंबर 2025 तक सभी नौ ग्रहों के गोचर में हो रहे राशि परिवर्तन को आधार बनाकर प्रत्येक माह की कुंडली तैयार करते हुए फलादेश किए हैं, ताकि वर्ष 2025 में आपके जीवन में होने वाले विभिन्न परिवर्तन को सूक्ष्मता के साथ फलादेश के रूप में आप तक पहुंचाया जा सके। मित्रों, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि का मतलब होता है यदि आपकी जन्मपत्री में चंद्रमा संख्या नंबर आठ पर विराजमान है तो it means कि आपकी वृश्चिक राशि है और यह फलादेश आपके लिए होने वाले हैं। तो चलिए हम चर्चा को आगे बढ़ा लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम 1 जनवरी 2025 की इस कुंडली के बारे में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं देवगुरु बृहस्पति की। गुरु आपकी कुंडली में किस प्रकार का प्रभाव प्रदान करने जा रहे हैं, इससे पूर्व हम आपको बता दें, गुरु ने 1 मई 2024 को वृषभ राशि में प्रवेश किया था और 14 मई 2025 तक अर्थात एक साल और तेरह दिन तक गुरु वृषभ राशि में ही भ्रमण करने जा रहे हैं। पहले हम बात करेंगे वृश्चिक राशि वालों के लिए नेचुरली गुरु क्या प्रभाव प्रदान करने वाले होते हैं। देखिए, यहाँ पर गुरु द्वितीय भाव के स्वामी हो रहे हैं और पंचम भाव के स्वामी हो रहे हैं। हमने लघु पाराशरी में आपसे बात करी थी कि कभी भी कोई भी ग्रह द्वितीय स्थान का अथवा द्वादश स्थान का स्वामी होता है तो वह अपनी दूसरी राशि के अनुसार फल प्रदान करने वाला बन जाता है। देखिए, एक सिद्धांत है, यहाँ पर गुरु पंचम भाव के अनुसार अपना फल प्रदान करने वाले हो जाएंगे। यहाँ पर पंचम भाव के स्वामी एक त्रिकोण भाव के स्वामी होकर केंद्र भाव में स्थित हो रहे हैं। It means कि यह राजयोग का सा फल प्रदान करने वाले बन जाएंगे। दूसरी स्थिति में चाहे हम राहु की बात करें या गुरु की बात करें, वर्तमान स्थिति में जैसा कि हम बात कर चुके हैं कि 1 मई 2024 को वृषभ राशि में गुरु ने प्रवेश किया था, लेकिन उससे पूर्व ही राहु 30 अक्टूबर 2023 को मीन राशि में प्रवेश कर चुके हैं। मान प्रतिष्ठा और सम्मान के भाव में प्रवेश कर चुके हैं। मान प्रतिष्ठा सम्मान की हानि करने वाले यह राहु बन रहे हैं। तो देखिए, 30 अक्टूबर 2023 से और 30 अप्रैल 2024 तक का जो समय था वह तो विशेष रूप से आपके लिए हानिकारक था, आपकी मान प्रतिष्ठा और सम्मान को विशेष प्रभावित करने वाला था, नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाला था। लेकिन यहाँ पर जब 1 मई 2024 को वृषभ राशि में गुरु का प्रवेश हो गया तो कंपैरेटिवली चीज़ें बेहतर हो गई, केवल बेहतर हुई हैं, अच्छी नहीं हुई हैं। तो यहाँ पर राहु जो पृथकतावादी ग्रह होकर और नेगेटिव ग्रह होकर जो आपको मान सम्मान और प्रतिष्ठा से पृथक कर रहे थे, आपकी मान प्रतिष्ठा और सम्मान की हानि करने वाले बन रहे थे, अब वो स्थितियाँ कुछ परिवर्तित हो चुकी हैं। एक मई 2024 से और 14 मई 2025 तक की जो स्थिति है वहाँ पर गुरु आपके मान प्रतिष्ठा और सम्मान की कुछ रक्षा करने वाले बन जाएंगे। और यहाँ पर द्वितीय भाव के स्वामी पहले आपकी कुंडली में छठे भाव में स्थित थे, रोग स्थान में स्थित थे, लेकिन अब 1 मई 2024 के पश्चात और 14 मई 2025 तक यह वृषभ राशि में निवास करेंगे तो it means कि आपके जो धन है उसकी क्षति होनी समाप्त हो जाएंगी। रोग, ऋण और शत्रु में जो आपका धन बर्बाद हो रहा था उसको कुछ पॉजिटिविटी मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपके धन संचय ना सही लेकिन फिजूल खर्ची से आप बच जाएंगे, धन की नष्ट होने के योग बन रहे थे उनसे आप बच जाएंगे। तो यह कंपैरेटिवली बेहतर स्थिति हो रही है, लेकिन फिर भी आपको मान सम्मान और प्रतिष्ठा के प्रति निश्चिंत नहीं रहना चाहिए। यहाँ पर मान प्रतिष्ठा और सम्मान की हानि हो रही है। देखिए अभी हम राहु की जब बात करेंगे तो इसके लिए विस्तार से हम चर्चा कर लेंगे कि राहु इंडिविजुअली पंचम भाव में क्या फल प्रदान कर रहे हैं, लेकिन अभी क्योंकि हम गुरु की बात कर रहे हैं तो गुरु के सापेक्ष यह जो स्थिति है यह कुछ बेहतर प्रभाव प्रदान करने वाली बन रही है। गुरु की यहाँ से पूर्ण दृष्टि एकादश भाव पर, लग्न स्थान पर और तृतीय स्थान पर पड़ रही है। गुरु जब एकादश स्थान में दृष्टि देते हैं, पंचम भाव के स्वामी होकर दृष्टि देते हैं, तो आपकी इच्छाओं को पूरा करने वाले बन जाते हैं, आपकी इच्छाओं का सम्मान करने वाले बन जाते हैं। आपकी कुछ इच्छाएं पूरी होने लगेंगी। जो 1 मई 2024 से पूर्व की आपकी जो स्थिति बन रही थी भाग्य में, वह चीज़ें संभल चुकी हैं, वह कंपैरेटिवली बेहतर स्थिति में पहुंच रही हैं और पहुंच चुकी हैं, और नेक्स्ट 14 मई 2025 तक ये बेहतर बनी रहेंगी। गुरु जब लग्न भाव पर दृष्टि देते हैं तो आपके सम्मान को बढ़ा देने वाले होते हैं। कंपैरेटिवली देखिए यहाँ पर तो नेगेटिव है ही, उससे कुछ बेहतर कर देने वाले होंगे, आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि करने वाले होंगे, आपके व्यक्तित्व में गुरुत्व प्रदान कर देने वाले होंगे, सौम्यता उदारता आपके व्यक्तित्व को प्रदान कर देने वाले होंगे। यहाँ पे गुरु पद का लाभ भी प्रदान कर देने वाले आपको होते हैं। जो आप जिस पोजीशन पर हैं, जिस डेजिग्नेशन पर हैं, जिस स्थिति में हैं, उससे कंपैरेटिवली बेहतर आपके लिए आउटपुट प्रदान करने वाले बन जाएंगे। और गुरु की जब पूर्ण दृष्टि तृतीय भाव पर पड़ती है तो यहाँ पर भी आपके साहस, मेहनत और परिश्रम को बढ़ा देने वाले होंगे, पॉजिटिव कर देने वाले होंगे। आपको अपनी मेहनत का रिवार्ड मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर मेहनत तो पूर्ण कराएंगे, क्योंकि यहाँ पर गुरु अपनी नीच राशि को भी देख रहे हैं, अपनी नीचत्व की वाली राशि को देख रहे हैं। तो तृतीय भाव होता है मेहनत का, पुरुषार्थ का, परिश्रम का और पराक्रम का। यह सभी व्यक्ति को प्रदान तो कर देंगे, लेकिन अधिक मेहनत के बाद आपको पॉजिटिव आउटपुट आने लगेंगे। इसी के साथ गुरु 9 अक्टूबर 2024 को वृषभ राशि में वक्री भी हो चुके हैं। 9 अक्टूबर 2024 को वक्रत्व की स्थिति में आ गए थे और 119 दिनों तक वक्रत्व की स्थिति में ही रहेंगे। It means कि 5 फरवरी 2025 तक वृषभ राशि में ही गुरु वक्री रहने जा रहे हैं। यह जो पूरा समय होगा ये गुरु के प्रभाव को अत्यधिक बढ़ा देने वाला होगा। जो भी आपको इफेक्ट्स मिल रहे हैं, जो भी हम प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि इस प्रकार के आपके साथ इफेक्ट्स रहेंगे, वह जो स्थिति है वो 9 अक्टूबर से अत्यधिक बढ़ जाएगी और 5 फरवरी तक यह अपनी मैच्योर्ड अवस्था में रहेगी। क्योंकि हमने बात करी थी जब भी कोई ग्रह वक्रत्व की स्थिति में आ जाता है तो अपने सकारात्मक अथवा नकारात्मक कैसे भी वह प्रभाव प्रदान कर रहा हो, अपनी पूर्ण क्षमता के साथ और कई गुना होकर प्रदान करने वाला बन जाता है। तो यहाँ पर गुरु का बल बढ़ जाता है। गुरु जो भी इफेक्ट्स प्रदान कर रहा है, चाहे एकादश भाव के सापेक्ष, लग्न भाव के सापेक्ष या फिर तृतीय भाव के सापेक्ष, ये सभी प्रभाव इसके बहुत तेजी से ये प्रदान करने लगेगा और अपने पूर्ण प्रभाव के साथ प्रदान करेंगे। देखिए, गुरु सप्तम भाव के सापेक्ष शुभ फल नहीं करेंगे दोनों ही स्थितियों में, जब ये वक्री नहीं हुए थे तब भी और वक्री हुए हैं उसके बाद भी, लेकिन नकारात्मक फल प्रदान करेंगे क्योंकि गुरु यहाँ पर अपने शत्रु की राशि में स्थित है। आपके जीवन साथी से मतभेद प्रदान करने वाले हो जाएंगे। प्रेम विवाह करने वालों के लिए ये सकारात्मक स्थिति है। कुछ विवादों के बाद प्रेम विवाह की स्थिति बन जाएगी क्योंकि पंचम भाव के स्वामी सप्तम भाव में पहुंच रहे हैं। लेकिन यहाँ पे विवाद असंभावी है क्योंकि राहु यहाँ पर पंचम भाव प्रेम के स्थान में बैठ रहे हैं, तो लव मैरिज होने की तो संभावना पूर्ण बन रही है, लेकिन विवाद की स्थिति के पश्चात। तो यदि पूर्ण अवधि में बात करें तो 1 मई 2024 से और 18 मई 2025 तक का जो समय है, यदि प्रेम विवाह करने वालों की स्थिति के बारे में बात करें तो प्रेम विवाह होने की संभावना अधिक है। उसमें भी जब गुरु वक्री होंगे तो इसका प्रभाव बढ़ जाएगा, संभावनाएं बढ़ जाएंगी 119 दिनों तक, 5 फरवरी 2025 तक, जब तक गुरु वक्री स्थिति में रहेंगे। और ओवरऑल जो टाइम है इसका वह 14 मई 2025 तक वृषभ राशि में ही भ्रमण करने जा रहे हैं। इसके पश्चात यह मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। चलिए जान लेते हैं वह क्या स्थिति होगी। देखिए, 14 मई 2025 के पश्चात गुरु आपके मिथुन राशि में प्रवेश कर चुके हैं, आपके अष्टम भाव में प्रवेश कर चुके हैं। पंचम भाव के स्वामी अष्टम भाव में प्रवेश कर चुके हैं। यह एक नकारात्मक स्थिति प्राप्त हो रही है। मान प्रतिष्ठा सम्मान के भाव के स्वामी जब अष्टम भाव में पहुंच जाते हैं, अशुभ स्थान में पहुंच जाते हैं, रंध्र स्थान में पहुंच जाते हैं, तो मान प्रतिष्ठा सम्मान की हानि करने वाले हो जाते हैं। आपके पद को भी खतरा हो जाता है, आपके डेजिग्नेशन को भी खतरा हो जाता है। 14 मई 2025 को गुरु मिथुन राशि में पहुंच चुके हैं और यह 18 अक्टूबर 2025 तक यहाँ पर गोचर करने जा रहे हैं। It means कि कुल पाँच माह और पाँच दिन तक यहाँ पर यह गोचर करेंगे। इन पाँच माह और पाँच दिन में बहुत बड़े परिवर्तन आपके जीवन में हो जाएंगे। आपके पद की भी हानि होने की पूरी संभावना बन रही है। आपको अपने पद से इस्तीफा भी देना पड़ सकता है, आपके पद को बचाने के लिए विशेष संघर्ष करने पड़ सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर पंचम भाव का स्वामी शुभ स्थिति में नहीं जा रहा, राहु की स्थिति यहाँ पर अभी भी बनी हुई है। विशेष रूप से 14 मई से लेकर 18 मई तक का जो समय होगा यह विशेष नकारात्मक होने जा रहा है, क्योंकि राहु यहाँ पर स्थित हैं। 18 मई के पश्चात राहु कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, वह स्थिति कुछ बेहतर हो जाएगी। लेकिन अभी एट प्रेजेंट जो ये पाँच महीने में भी चार दिन है केवल, लेकिन एट प्रेजेंट जो 14 मई से लेकर 18 मई तक की स्थिति है ये विशेष नकारात्मक होने जा रही है। यहाँ पे पद की हानि का भी पूरा योग बन रहा है। राहु देखिए षड्यंत्र के भी कारक होते हैं, यह अभी हम बात कर लेंगे जब हम राहु की बात करेंगे, लेकिन षड्यंत्र के मद्देनज़र आपको कुछ अपने पद से, अपने डेजिग्नेशन से या फिर मान सम्मान और प्रतिष्ठा से समझौता करना पड़ सकता है। गुरु की अष्टम भाव से दृष्टि द्वादश भाव पर भी है, द्वितीय भाव पर भी है और चतुर्थ भाव पर भी है। सभी जगह ये हानि करने वाले बन जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हालांकि ये पंचम भाव के स्वामी होकर पॉजिटिव हो रहे हैं, लेकिन क्योंकि इनकी प्लेसमेंट अष्टम भाव में हो चुकी है और जहाँ यहाँ से ये दृष्टि प्रदान करेंगे तो नकारात्मक दृष्टि प्रदान करेंगे। आपके जीवन में हानि के योगों को बढ़ा देने वाले होंगे, खर्चा अत्यधिक बढ़ा देंगे, आपकी सेविंग नहीं होने देंगे, आपकी हुई सेविंग जितनी भी सेविंग हुई है उसको नष्ट करने का यह प्रयास करेंगे, मैक्सिमम नष्ट करने का प्रयास करेंगे। द्वितीय भाव होता है ससुराल का और कुटुंब का। ससुराल और कुटुंब से भी आपके रिश्तों को खराब कर सकते हैं। गुरु की यहाँ से पूर्ण दृष्टि जब चतुर्थ भाव पर पड़ती है तो चतुर्थ भाव होता है सुख का भाव। आपको रेस्ट लेस लाइफ प्रदान करने वाले होंगे, सांसारिक भोगों की उपलब्धता से आपको दूर कर देने वाले होंगे। सांसारिक भोगों को आप प्राप्त करने में असहज महसूस करेंगे, असफल महसूस करेंगे। तो यह जो स्थिति है गुरु की, यह बेहतर स्थिति नहीं है, सकारात्मक स्थिति नहीं है। 18 अक्टूबर 2025 के पश्चात इनका राशि परिवर्तन हो जाएगा। 18 अक्टूबर 2025 के पश्चात गुरु मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे, अपनी उच्च अवस्था में पहुंच जाएंगे। चलिए जान लेते हैं यह क्या स्थिति होगी। 18 अक्टूबर 2025 के पश्चात गुरु नवम भाव में पहुंच गए हैं, एक शुभ स्थान में पहुंच गए हैं, भाग्य स्थान में पहुंच गए हैं। कुंडली के त्रिकोण भाव में पहुंच गए हैं। सबसे शुभ भाव होता है नवम भाव। नवम भाव में जब उच्च के गुरु की स्थिति बन जाती है, प्लेसमेंट हो जाती है, तो यह अत्यंत शुभ प्रभाव प्रदान करने वाली बन जाती है। पंचम भाव और नवम भाव का संयोग बन जाता है, योग बन जाता है। यहाँ से गुरु पंचम भाव पर भी दृष्टि प्रदान करने वाले बन जाते हैं। यहाँ पर इनका निवास, इनका गोचर एक माह और सत्रह दिन तक रहने वाला है। पाँच दिसंबर 2025 को इनका पुनः मिथुन राशि में प्रवेश हो जाएगा। लेकिन यह जो एक माह और सत्रह दिन है, सैंतालीस डेज जो हैं आपके जीवन के, यह आपको अपनी खोई हुई प्रतिष्ठा, मान और सम्मान पुनः प्रदान करने का कारक बन जाएंगे। मान, सम्मान और प्रतिष्ठा के भाव का स्वामी जब नवम भाव में पहुंचेगा तो आपको पुनः मान, सम्मान और प्रतिष्ठा प्रदान करने वाले यह बन जाएंगे। इनका पूर्ण जो फोकस होगा वह पंचम भाव पर ही होगा। और देखिए यहाँ से राहु की भी स्थिति निकल चुकी है, राहु यहाँ से मूव कर चुके हैं और सुख भाव के स्वामी यहाँ पर स्थित हो चुके हैं, शनि स्थित हो चुके हैं। तो ये जो स्थिति होगी ये बहुत बेहतर स्थिति होने वाली है आपके जीवन में। गुरु की यहाँ से पूर्ण दृष्टि लग्न भाव पर भी पड़ रही है, तृतीय भाव पर भी पड़ रही है और पंचम भाव पर तो पड़ ही रही है। लग्न भाव पर जब उनकी उच्च के गुरु की पूर्ण दृष्टि पड़ती है तो यह आपको मान, सम्मान और प्रतिष्ठा प्रदान करने वाली होती है, आपकी खोए हुए सम्मान को वापस लौटाने वाली होती है। तृतीय भाव पर जब इनकी दृष्टि पड़ती है तो तृतीय भाव में इनकी नीच की राशि स्थित होती है। यहाँ पे गुरु इसकी हानि करने वाले होंगे, साहस की, परिश्रम की, पुरुषार्थ की और मेहनत की हानि करने वाले बन जाते हैं। यहाँ पर आपकी मेहनत को कम कर देने वाले होंगे। तृतीय भाव के सापेक्ष गुरु बेहतर फल प्रदान करने वाले होंगे। देखिए यहाँ पर जब नकारात्मक भावों पर गुरु की दृष्टि पड़ेगी ना तो सकारात्मक ही फल प्रदान करने वाली यह बन जाएगी। आपके संघर्ष को यह समाप्त कर देने वाली दृष्टि बन जाएगी। और गुरु की जब पंचम भाव पर दृष्टि पड़ती ही है तो आपको पुनः सम्मान प्रदान कर देने वाली बन जाएगी। तो यहाँ पर गुरु एक बेहतर स्थिति में सैंतालीस दिनों तक भ्रमण करेंगे। इसके पश्चात 5 दिसंबर 2025 को यह पुनः मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। एज इट इज स्थिति हो जाएगी, एक परिवर्तन होगा। क्या होगा चलिए हम बात कर लेते हैं। 18 अक्टूबर 2025 को गुरु का मिथुन राशि में प्रवेश हो चुका है। यहाँ पर गुरु अगेन अष्टम भाव में पहुंच चुके हैं। पंचम भाव का स्वामी जब अष्टम भाव में बैठते हैं तो अगेन मान, प्रतिष्ठा और सम्मान को नुकसान पहुंचाने वाले बन जाते हैं। यहाँ से इनकी पूर्ण दृष्टि द्वादश भाव पे, द्वितीय भाव पे और चतुर्थ भाव पर पड़ रही है। देखिए ये जो दृष्टियां हैं ये तो हम बात कर चुके हैं जब हमने मिथुन स्थित गुरु की बात करी थी, लेकिन यहाँ पर एक नई चीज़ ये हुई है कि राहु चतुर्थ भाव में पहुँच गए हैं। यहाँ पर राहु की भी पूर्ण दृष्टि गुरु पर पड़ रही है, गुरु की भी पूर्ण दृष्टि राहु पर पड़ रही है। यहाँ पर ये आपस में दृष्टि संबंध स्थापित कर रहे हैं। देखिए, जब हमने लघु पाराशरी की बात करी थी तो आपको चतुर्विध संबंधों की आपसे चर्चा करी थी, जिसमें सहावस्थान संबंध, दृष्टि संबंध, क्षेत्र संबंध और स्थान दृष्टि संबंध की हमने आपसे बात करी थी। इन चारों प्रकार के संबंधों में से कोई भी एक यदि संबंध बन जाता है तो उन दोनों ग्रहों में अथवा ग्रह अथवा भाव में एक विशिष्ट प्रकार का संबंध बन जाता है, योग बन जाता है। तो यहाँ पर चतुर्थ भाव और अष्टम भाव का संयोग बन रहा है। चतुर्थ भाव होता है आपकी पोजीशन का, आपके स्तर का, और अष्टम भाव होता है परिवर्तन का। आपको स्थान परिवर्तन कराने का यह कार्य करता है, स्थान परिवर्तन के योग बना देने वाला होता है। तो यहाँ पर 5 दिसंबर 2025 को जब गुरु का कर्क राशि से मिथुन राशि में वक्रत्व के साथ राशि परिवर्तन होता है, देखिए यहाँ पर वक्री भी हो चुके हैं गुरु, जब वक्रत्व के साथ राशि परिवर्तन होता है और 5 माह और 26 दिन के लिए ये भ्रमण करते हैं यहाँ पर, तो यह आपके स्थान परिवर्तन को भी बहुत बल प्रदान करने वाले बन जाते हैं। संभवतः आपका स्थान परिवर्तन होने जा रहा है, तो इसके लिए आपको तैयार हो जाना चाहिए। 2 जून 2026 तक यह गुरु मिथुन राशि में ही भ्रमण करेंगे और राहु की भी स्थिति यहीं पर रहेगी तब तक। तो ये एक बहुत स्ट्रांग योग बना देने वाले बन रहे हैं 5 दिसंबर 2025 से और वर्ष के अंत तक गुरु इस राशि में ही वक्री रहने वाले हैं। 11 मार्च 2026 को गुरु का वक्रत्व समाप्त होगा, तो संभवतः उससे पूर्व आपका कोई ना कोई स्थान परिवर्तन अवश्य ही हो जाएगा, पद परिवर्तन भी हो सकता है। तो यह एक स्ट्रांग स्थान परिवर्तन को इंगित करने वाले बन रहे हैं। लेकिन देखिए, जो अष्टम भाव के संयोग से, अष्टम भाव के इन्वॉल्वमेंट से कोई भी स्थान परिवर्तन होता है तो वह शुभ नहीं होता, तो इसका थोड़ा सा आपको विशेष ध्यान रखना होगा। चलिए हम बात कर लेते हैं एक अन्य ग्रह शनि की, जिसके लिए पुनः हमें जाना होगा 1 जनवरी 2025 की कुंडली पर। 1 जनवरी 2025 को शनि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहे हैं। हम आपको बता दें, शनि ने 17 जनवरी 2023 को अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश किया था, जिसमें 2 साल 2 माह और 10 दिन रहकर पुनः 29 मार्च 2025 को यह मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। लेकिन अभी हाल फिलहाल जो स्थिति है, हम आपको बता दें कि जब हम वृश्चिक राशि की बात करते हैं तो वृश्चिक राशि में शनि तृतीय भाव और चतुर्थ भाव दो भावों के स्वामी होते हैं। यहाँ पर तृतीय भाव एक त्रिषडाई स्थान होता है, एक ऐसा स्थान होता है जो शुभ और अशुभ दोनों ही प्रकार के मिश्रित फल प्रदान करता है, और चतुर्थ भाव एक अत्यंत शुभ भाव होता है, सौम्य भाव होता है, कुंडली का केंद्र स्थान होता है। जब यहाँ पर शनि की स्थिति हो जाती है तो इसको कहा जाता है कंटक शनि। अपने निवास स्थान से यह दूर कराने का प्रयास करता है। तो यह स्थिति बन चुकी है 17 जनवरी 2023 से।
एक रेस्टलेस लाइफ देने वाला होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये अपने स्थान को ही परिवर्तित कराने वाले बन जाते हैं, स्थान परिवर्तन कराने वाले बन जाते हैं, घर से दूर करने वाले बन जाते हैं। लेकिन यदि आप घर से दूर भी नहीं रहते ना, अपने स्थान पर ही रहते हैं, तब भी आपको इतना बिजी रखते हैं कि घर में आप बहुत कम समय प्रदान कर पाते हो। मोस्ट ऑफ द टाइम आपका बाहर ही निकल जाता है, अपने कर्म क्षेत्र में, अपने प्रोफेशन में निकल जाता है, या फिर आप स्टडी करते हैं तो स्टडी में निकल जाता है। ओवरऑल आपको अपने घर पर समय कम ही मिलता है। 17 जनवरी 2023 से ये समय शुरू हो चुका है और 29 मार्च 2025 तक यह रहने वाला है। हालांकि शनि अपने मूल त्रिकोण राशि और अपने स्वराशि में यहाँ पर स्थित हैं, तो कोई अहित तो नहीं करेंगे, कोई अशुभता के संकेत तो यहाँ पर नहीं दिखाई देते। यदि आपको बाहर भी जाना पड़ा तब भी आपके लिए ग्रोथफुल है, और यदि आप अपने घर पे भी रहते हैं तब भी आपके लिए बेहतर फल प्रदान करने वाले यह शनि बन रहे हैं, आपके सुखों में वृद्धि करने वाले बन रहे हैं। भले ही आपका शेड्यूल बिजी है, क्योंकि ये तृतीय भाव के भी स्वामी हो रहे हैं, संघर्ष, मेहनत, पुरुषार्थ और परिश्रम के भाव के स्वामी बन रहे हैं, लेकिन यहाँ पर यह क्योंकि शुभत्व प्रदान करने वाले हैं तो नकारात्मक तो नहीं करेंगे। और ऐसी स्थिति में यह अपनी पूर्ण दृष्टि छठे भाव पर प्रदान कर रहे हैं, सप्तम भाव पर प्रदान कर रहे हैं और लग्न स्थान पर प्रदान कर रहे हैं। तीनों ही स्थिति में जब इनकी पूर्ण दृष्टि छठे भाव पर पड़ती है तो रोग, ऋण और शत्रु की हानि करने वाले बन जाते हैं। देखिए, जब भी शनि की हम दृष्टि की बात करते हैं ना, शनि की जो नेचुरल दृष्टि होती है वो नकारात्मक दृष्टि होती है। एक शनि का स्वभाव होता है, शनि की जो दृष्टि होती है वो नकारात्मक दृष्टि ही होती है। देखिए, जब जब हमने विभिन्न ग्रहों के बारे में एक सीरीज आपको प्रदान करी थी तो उसमें हमने शनि के बारे में आपसे विस्तार से चर्चा करी थी। इससे पूर्व हम आपको बता दें कि हमारी ये जो चैनल है वो एजुकेशनल चैनल है। हम यहाँ पर शिक्षा प्रदान करते हैं ज्योतिष की, निःशुल्क शिक्षा प्रदान करते हैं ज्योतिष की। और यहाँ पर यदि आप ज्योतिष को सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, ज्योतिष के एक विद्वान बनना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। अथवा आपके कोई नियरेस्ट और डीयरेस्ट यदि ज्योतिष में इच्छुक हैं, ज्योतिष सीखना चाहते हैं या फिर ज्योतिष में सीख चुके हैं, ज्योतिष के विद्वान हैं, तब भी वो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और नई जानकारियाँ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो हमने आपको बताया था कि शनि की जो दृष्टि होती है वो नकारात्मक दृष्टि होती है नेचुरली। लेकिन अगर इस कुंडली की हम बात करते हैं, हम वृश्चिक राशि की बात करते हैं, तो यहाँ पर शनि एक शुभ प्रभाव प्रदान करने वाले बन रहे हैं। हालांकि ये मारक भाव के स्वामी भी है, तृतीय भाव भी मारक भाव होते हैं, मृत्यु भाव होते हैं, भावात भावम नियम के अनुसार तृतीय भाव भी मृत्यु स्थान होते हैं और इसके भी स्वामी यह शनि हो रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ नकारात्मक फल भी प्रदान करेंगे। इसलिए जब इनकी दृष्टि छठे भाव पर पड़ती है तो रोग, ऋण और शत्रु का नाश कर देने वाले यह हो जाते हैं।
और शनि की यहाँ से जो दृष्टि पड़ रही है अपनी नीच राशि पर भी पड़ रही है, तो यहाँ पर रोग, ऋण और शत्रु का तो पूर्ण रूप से नाश कर देंगे, लेकिन छठे भाव का एक अन्य कंटेंट भी होता है कि यह नौकरी का कारक भाव होता है। आपकी नौकरी को भी क्षति पहुँचा देने वाले यह बन जाते हैं। आपकी जो नौकरी होती है वो सहज नहीं चलती, आपको कठिन परिश्रम करना पड़ता है, सर्वाइव करना पड़ता है, असंतुष्टि प्रदान कर देने वाले यह शनि होते हैं। ये जो स्थिति चल रही है सत्रह जनवरी 2023 से चल रही है और उनतीस मार्च 2025 तक यह चलने जा रही है। शनि की यहाँ से पूर्ण दृष्टि कर्म क्षेत्र पर भी पड़ रही है, प्रोफेशन के हाउस पर पड़ रही है। जब यहाँ पर भी इनकी दृष्टि पड़ती है तो यह आपको अपने कर्म क्षेत्र में अनकंफर्टेबल कर देने वाले होते हैं। यहाँ पर कर्म क्षेत्र में भी आपको संघर्ष प्रदान करने वाले यह बन जाते हैं। जैसे हमने बात की है कि जॉब के सापेक्ष यह स्थिति बेहतर नहीं है, इसी प्रकार से कर्म क्षेत्र के सापेक्ष भी यह स्थिति बेहतर नहीं है। तो अभी आपको 29 मार्च 2025 तक और प्रयास करना पड़ेगा और इंतज़ार करना पड़ेगा। इसके पश्चात इनकी पूर्ण दृष्टि लग्न भाव पर भी पड़ रही है। लग्न भाव पर जब ये दृष्टि प्रदान करते हैं तो आपको कुछ उपलब्धियों के साथ लापरवाह भी बना देने का प्रयास करते हैं। कुछ लापरवाही वाली स्थिति आप में आ जाती है, कुछ अनकंफर्ट सा फील करने लगते हैं, लेकिन उपलब्धियां भी यह लगातार प्रदान करते रहेंगे क्योंकि ये चतुर्थ भाव के स्वामी होकर लग्न पर दृष्टि दे रहे हैं। तो देखिए तीनों ही जगह पर हम चाहे छठे भाव के सापेक्ष बात कर रहे हैं या हम दशम भाव के सापेक्ष बात करें या हम लग्न भाव के सापेक्ष बात करें, यह शनि बेहतर भी करेंगे, लेकिन आपको संघर्ष और प्रयास तो अवश्य ही करने पड़ेंगे। शिथिलता तो प्रदान कर देंगे लेकिन आपको प्राप्ति होती रहेगी, लेकिन विशेष रूप से यहाँ पर नकारात्मक प्रभाव अधिक प्रदान करने वाले होंगे क्योंकि यह अपने नीच की राशि पर दृष्टि प्रदान कर रहे हैं। 29 मार्च 2025 को इनका राशि परिवर्तन हो जाएगा। शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ से निकलकर मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। चलिए जान लेते हैं वह क्या स्थिति होगी। 29 मार्च 2025 को कुछ इस प्रकार की स्थिति जनरेट हो जाएगी। शनि अपने मूल त्रिकोण राशि से निकलकर पंचम भाव में मीन राशि में स्थित हो जाएंगे और यहाँ पर पंचग्रही योग बन रहा है। पांच ग्रह एक साथ स्थित हो रहे हैं पंचम भाव में, मान सम्मान और प्रतिष्ठा के भाव में, डेजिग्नेशन के भाव में, पद के भाव में। देखिए पंचम भाव के सापेक्ष यह जो स्थिति है यह कुछ बेहतर स्थिति बन रही है। यहाँ पर सकारात्मक इंडिकेशन मिल रहे हैं। 29 मार्च 2025 को जब शनि राशि परिवर्तन करके मीन राशि में स्थित हो जाएंगे तो यह 3 जून 2027 तक यहीं भ्रमण करने जा रहे हैं। एक लंबी अवधि के लिए यहाँ पर भ्रमण करेंगे। 2025 का पूरा समय, 2026 का पूरा समय और आधा साल 2027 का यहाँ पर भ्रमण करने जा रहे हैं और यह आपके लिए एक सकारात्मक स्थिति है। चतुर्थ भाव के स्वामी जब पंचम भाव में स्थित हो जाएंगे तो यह राजयोग का सा फल प्रदान करने वाले बन जाएंगे। यहाँ पर आपको उच्च पद प्रदान करने वाले बन जाएंगे। आपका स्थान परिवर्तन भी प्रदान कर सकते हैं आपको।
आप अपनी जॉब को चेंज कर सकते हैं, आप अपने बिजनेस को एक्सटेंड कर सकते हैं, आप चीज़ों को अपने फेवर में करने का आपको एक बढ़िया, एक अच्छा सुअवसर प्राप्त होने जा रहा है। तो उनतीस मार्च 2025 को जो शनि की स्थिति हो जाएगी वो कंपैरेटिवली बेटर हो जाएगी, आपके लिए बेहतर हो जाएगी। शनि की यहाँ से पूर्ण दृष्टि सप्तम भाव पर भी पड़ रही है, एकादश भाव पर भी पड़ रही है और द्वितीय स्थान पर भी पड़ रही है। तीनों ही स्थानों पर जब इनकी दृष्टि पड़ती है तो ये बेहतर फल प्रदान करने वाली बन जाती है। जैसा कि अभी हमने बताया कि शनि की दृष्टि कुछ परेशानी भी प्रदान करने वाली बनती है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि स्थिति शनि के विशेष रूप से सकारात्मक बन रही है तो इसका जो इफेक्ट होगा नकारात्मक कम होगा, सकारात्मक अधिक होगा। जैसे जब ये सप्तम भाव पर दृष्टि देते हैं तो जीवन साथी से कुछ मनमुटाव कर सकते हैं अथवा जीवन साथी के स्वास्थ्य को कुछ खराब कर सकते हैं, लेकिन जीवन साथी को उच्च पद भी यह प्रदान कर देने वाले होंगे, मान सम्मान और प्रतिष्ठा को बढ़ा देने वाले होंगे, उनको कुछ खुश कर देने वाले होंगे, सेटिस्फाइड कर देने वाले होंगे, उनके नेचर को, उनके स्वभाव को परिवर्तित कर देने वाले होंगे, इंटरनली पॉजिटिविटी प्रदान कर देने वाले होंगे। तो यहाँ पर सकारात्मकता अधिक है लेकिन नकारात्मकता कम है। यदि सप्तम दृष्टि की हम बात करते हैं तो शनि की यहाँ पर सप्तम दृष्टि एकादश स्थान पर पड़ रही है, इच्छा पूर्ति के हाउस पर पड़ रही है, लाभ के स्थान पर पड़ रही है, तो लाभान्वित कर देने वाले होंगे, प्रोफेशनली भी लाभान्वित करेंगे और पारिवारिक रूप से भी लाभान्वित कर देने वाले होंगे और इच्छाओं को पूर्ण कर देने वाले भी होंगे। लंबे समय से चल रही आपकी इच्छाओं को पूर्ण कर देने वाले यह बन जाते हैं। और जब द्वितीय भाव पर इनकी दृष्टि पड़ती है तो यहाँ पर भी यह धन को बढ़ा देने वाले भी हो जाते हैं। भौतिक वस्तुओं में इस धन को खर्च कर देने वाले भी होते हैं, लेकिन देखिए यूटिलाइजेशन होगा पैसे का, मिसयूज नहीं होगा। जैसे दवाइयों में खर्च नहीं होगा या फिर हानियाँ नहीं उठानी पड़ेंगी, इस तरह की स्थिति होती है। लेकिन अपने भोग में, अपने उपयोग में इस धन को आप खर्च कर देने वाले होंगे। धन का संचय भी अधिक करा देंगे ये। तो इस परिप्रेक्ष्य में देखें तो शनि की जो स्थिति है वो बेहतर स्थिति है और यहाँ पर 3 जून 2027 तक यह निवास करेंगे, भ्रमण करेंगे, तो यह पूरा ही कालखंड जो होगा वो बेहतर फल प्रदान करने वाला आपके लिए बन जाएगा। चलिए हम बात करते हैं अब राहु की। इसके लिए पुनः हम बात करेंगे 1 जनवरी 2025 की इस कुंडली के बारे में। राहु आपके पंचम भाव में स्थित हैं और केतु आपके एकादश भाव में स्थित हैं। हम आपको बता दें कि राहु और केतु ने 30 अक्टूबर 2023 को क्रमशः मीन और कन्या राशि में प्रवेश किया था। राहु ने मीन राशि में प्रवेश किया था और केतु ने कन्या राशि में प्रवेश किया था, जो एक साल छः महीने और सत्रह दिन तक इन राशियों में रहने के पश्चात पुनः 18 मई 2025 को राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। लेकिन हम वर्तमान स्थिति की यदि बात करें तो राहु आपके पंचम भाव में मान प्रतिष्ठा और सम्मान के भाव में स्थित हो रहे हैं और केतु आपके लाभ भाव में स्थित हो रहे हैं। देखिए, आपको लाभान्वित तो लगातार ये करते ही रहेंगे। 30 अक्टूबर 2023 से ही यह स्थिति शुरू हो गई है। आपको लाभ प्रदान करने वाले होंगे, आपकी इच्छाओं को पूर्ण करने वाले होंगे, लेकिन यहाँ पर क्योंकि यह मान सम्मान और पद के भाव में बैठे हुए हैं, प्रतिष्ठा के भाव में बैठे हुए हैं, तो आपको मान सम्मान और प्रतिष्ठा की डे बाय डे हानि ही कराते रहेंगे, हानि कराने वाले बनते रहेंगे। आपका जो डेजिग्नेशन होगा, जो आपका पद होगा, जो आपकी पोजीशन होगी, उसमें कहीं ना कहीं डेंट लगता रहेगा। तो यह जो समय है आपको अपने मान सम्मान और प्रतिष्ठा को बचाने वाला है। देखिए, राहु जो होते हैं ना, वो एक पृथकतावादी ग्रह होते हैं और जहाँ बैठते हैं उस भाव से व्यक्ति को पृथक करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर पंचम भाव होते हैं मान सम्मान और प्रतिष्ठा के कारक भाव। तो यहाँ पर जब ये बैठते हैं ना, तो मान सम्मान और प्रतिष्ठा से व्यक्ति को पृथक करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर आपको मेंटेन करने के लिए, चीज़ों को मेंटेन करने के लिए, अपनी प्रतिष्ठा को मेंटेन करने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ेगा। राहु जो होते हैं ना, वो षड्यंत्र के कारक भी होते हैं। जो आपकी वर्किंग होगी वह इतनी खराब नहीं होगी जितना कि आप पे इसका आरोप लगेगा, आपके खिलाफ एक प्रोपेगेंडा चलाया जाएगा, आपके दुश्मन आपके खिलाफ षड्यंत्र कर देने वाले होंगे। तो यहाँ पे षड्यंत्र का कारक भी राहु ही होता है। तो ऐसी स्थिति में राहु जब षड्यंत्र कराते हैं ना आपके लिए, तो आप लाचार हो जाते हैं, उसका आपके पास कोई जवाब नहीं होता है। और जैसे कि हमने गुरु की स्थिति की बात करी, हमने और पूर्व स्थितियों की बात करी, तो ऐसी कोई संभावना लगती नहीं है कि आप उसका प्रत्युत्तर दे पाएंगे। तो ये चीज़ें आपको कुछ झेलनी ही पड़ेंगी और जहाँ जहाँ इनकी दृष्टि पड़ेगी वहाँ वहाँ भी व्यक्ति पीड़ित हो जाएगा। देखिए, एक तो इनकी जो प्लेसमेंट है ये संतान के भाव में भी है, तो संतान से भी पृथक करने का प्रयास करते हैं। संतान को स्वास्थ्य खराब भी हो सकता है या फिर संतान से आप दूर रह सकते हैं या संतान आपसे दूर रह सकती है, तो ये कष्ट भी आपको झेलना पड़ सकता है। यहाँ से इनकी पूर्ण दृष्टि भाग्य भाव पर भी पड़ रही है, एकादश स्थान पर भी पड़ रही है और लग्न भाव पर भी पड़ रही है। तीनों जगह ये हानि प्रदान कर देने वाले होंगे, भाग्य की भी हानि प्रदान करने वाले होंगे। और देखिए यहाँ पर मंगल भी नीच के हो रहे हैं इस समय। तो यह जो स्थिति है स्पेशली 1 जनवरी 2025 के आसपास वाली, यह विशेष रूप से नकारात्मक ही हो रही है। यहाँ पर राहु भी नेगेटिविटी प्रदान कर रहे हैं और मंगल भी यहाँ पर नीच के हो रहे हैं। और एकादश भाव पर जब इनकी दृष्टि पड़ती है तो लाभ को भी यह कुछ कम कर देने वाले होंगे। हालांकि यहाँ पर केतु अधिक एक्टिवेट होंगे, लाभ प्रदान करते रहेंगे, आपके खिलाफ षड्यंत्र होंगे, आपके खिलाफ नेगेटिविटी होगी, प्रोपेगेंडा चलाया जाएगा, फिर भी कुछ ना कुछ आपको लाभ मिल जाएगा। लेकिन नेगेटिव स्थिति तब होगी जब गुरु यहाँ पर पहुँच जाएंगे, इसकी हम बात कर चुके हैं आपसे। लेकिन ओवरऑल जब तक राहु और केतु का कॉम्बिनेशन यहाँ आमने सामने है और गुरु की स्थिति सप्तम भाव में है, तब तक इस तरह की कुछ विशेष नेगेटिविटी आपको प्राप्त नहीं होगी। राहु की जब पूर्ण दृष्टि लग्न भाव पर पड़ती है तो स्ट्रेस, टेंशन और एंजाइटी प्रदान कर देने वाले होते हैं, आपको मानसिक तनाव में लाने वाले होते हैं, डिप्रेशन में भी ला सकते हैं। तो इस तरह की स्थिति यह जनरेट कर देने वाले हो जाते हैं। इसी प्रकार से यदि हम केतु की बात करें तो केतु एकादश भाव में स्थित होकर आपके लाभ के स्तर को बढ़ा देने वाले होंगे, आपको लाभान्वित कर देने वाले होंगे, आपको प्रॉफिटेबिलिटी प्रदान कर देने वाले होते हैं। और यहाँ से जब इनकी पूर्ण दृष्टि तृतीय भाव पर पड़ती है, पंचम भाव पर पड़ती है और सप्तम भाव पर पड़ती है, तो यहाँ पर यह चिंता तो प्रदान कर देंगे, लेकिन यहाँ पर इनकी ग्रोथ भी प्रदान कर देने वाले होते हैं, चीज़ों को आगे बढ़ाने वाले होंगे, लेकिन चिंता अवश्य प्रदान कर देंगे। तृतीय भाव होता है साहस का, परिश्रम का और मेहनत का। आपका साहस, परिश्रम, मेहनत अत्यधिक बढ़ जाती है। पंचम भाव होता है आपके पद का, मान का, प्रतिष्ठा और सम्मान का और संतान का। ये सभी आपको चिंतित कर देने वाले होते हैं। और सप्तम भाव होता है पत्नी का अथवा पति का, इट मीन्स कि जीवन साथी का। आपके जीवन साथी के प्रति भी आपको चिंता होने लगती है, लेकिन जहाँ जहाँ इनकी दृष्टि पड़ रही है वहीं वहीं यह आपको लाभान्वित कर देने वाले भी हो जाते हैं। जैसे जीवन साथी की तरक्की कर देने वाले होंगे, ग्रोथ करने वाले होंगे, प्रमोट कर देने वाले होंगे, प्रमोशन प्रदान कर देने वाले भी होंगे। एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जब यह 18 मई 2025 को राशि परिवर्तन करके क्रमशः मकर राशि में और सिंह राशि में प्रवेश करेंगे तो क्या स्थिति होगी। देखिए, हम आपको बता दें कि जो राहु और केतु की गति होती है वो वक्रत्व वाली गति होती है, वक्री गति होती है। जैसे सभी ग्रह आगे की तरफ मूव करते हैं इस तरह से, लेकिन राहु और केतु पीछे की तरफ मूव करने वाले होते हैं, पीछे की तरफ चलते हैं इस तरह से। तो जो राहु और केतु की जो गति होती है वो वक्रत्व वाली गति होती है, एक चीज़। दूसरी चीज़ कि राहु और केतु सदैव एक दूसरे से 180 डिग्री के एंगल पर रहते हैं, साइमल्टेनियसली वर्क करने वाले होते हैं, मूव करने वाले होते हैं। जैसे ही राहु इस राशि में मूव करेंगे, जितना मूव करेंगे उतना ही केतु इस राशि में मूव कर देने वाले होंगे। तो यहाँ पर दोनों सदैव एक दूसरे से 180 डिग्री के एंगल पर ही रहेंगे। यह एक सिद्धांत होता है। चलिए हम बात करते हैं उस स्थिति की जब 18 मई 2025 को इन दोनों का राशि परिवर्तन होगा। 18 मई 2025 के पश्चात राहु आपके चतुर्थ भाव में स्थित हो जाएंगे और केतु आपके दशम भाव में स्थित हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर कुछ पॉजिटिविटी वाली स्थिति बन जाएगी। हालांकि राहु जहाँ पर भी निवास करेंगे, जहाँ पर भी भ्रमण करेंगे, वहाँ पर ये पृथकतावादी के ग्रह होते हैं, तो यहाँ पर पृथक करने का प्रयास करते हैं, आपके कंफर्ट से आपको बाहर निकालने का प्रयास करेंगे। चतुर्थ भाव होता है कंफर्ट का, सुख का, भोगों की उपलब्धता का, तो ये तो प्राप्त नहीं होंगे क्योंकि राहु यहाँ पर पहुँच गए हैं। लेकिन आपको प्रोफेशनली बहुत एक्टिविटीज़ को बढ़ा देने वाले केतु हो जाएंगे, क्योंकि केतु जब दशम भाव में पहुंच जाएंगे तो एक्टिवेट कर देंगे आपकी वर्किंग को, आप अपने कार्य क्षेत्र में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाएंगे। तो ये स्थिति जो बन रही है अठारह मई 2025 के पश्चात की बन रही है। अठारह मई 2025 को यह इन राशियों में प्रवेश कर रहे हैं और 5 दिसंबर 2026 तक यह यहाँ पर भ्रमण करने जा रहे हैं। एक लंबी अवधि के लिए यहाँ पर यह भ्रमण करने जा रहे हैं। इट मीन्स कि एक साल छः माह और सत्रह दिन इन राशियों में यह भ्रमण करेंगे। तो यहाँ पर प्रोफेशनली एक्टिविटीज़ ये बढ़ा देने वाले होंगे, प्रोफेशनली आपको इन्वॉल्व कर देने वाले होंगे, एंगेज कर देने वाले होंगे। एक साल छः महीने और सत्रह दिन, इट मीन्स कि लगभग लगभग डेढ़ साल तक का जो समय होगा अठारह मई के पश्चात, यह आपको प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ज़्यादा एंगेज कर देने वाला होगा, आपको ऊंचाइयों पर भी पहुंचा देने वाला होगा। जैसे जैसे स्थितियां परिस्थितियां आपके फेवर में आएंगी वैसे वैसे आप उच्च शिखर तक पहुंचते चले जाएंगे। लेकिन यहाँ पर राहु आपके घर परिवार और आपके कुटुंब से, आपके कंफर्ट से आपको दूर रखेंगे। राहु की यहाँ से पूर्ण दृष्टि अष्टम भाव पर पड़ रही है, भाव पर पड़ रही है और द्वादश भाव पर पड़ रही है। तीनों ही स्थानों पर ये हानि करने वाले होंगे। देखिए यहाँ पर अष्टम भाव तो मृत्यु स्थान होता है, हालांकि गुरु की यहाँ पर प्लेसमेंट हो रही है जो हम अभी बात कर चुके हैं। राहु और गुरु का संबंध हमने आपसे बात कर ली है, लेकिन जब राहु की यहाँ पर अष्टम भाव पर दृष्टि पड़ती है तो ये मृत्यु की हानि कर देने वाले बनते हैं। इट मीन्स कि जीवन पे विजय प्राप्त करने वाले बन जाते हैं, जीवन रक्षक बन जाते हैं। जीवन रक्षक का एक और भी अर्थ हो सकता है कि देखिए अष्टम भाव पर जो राहु की दृष्टि पड़ती है या संबंध स्थापित होता है तो एक्सीडेंट के योग भी बन जाते हैं। हालांकि यहाँ पर यह बचाव भी होगा, तो एक छोटा एक्सीडेंट आपके साथ हो सकता है राहु की राशि परिवर्तन के साथ ही। तो इससे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, इससे बचना चाहिए। राहु की यहाँ से पूर्ण दृष्टि जब दशम भाव पर पड़ती है तो दशम भाव के प्रति भी व्यक्ति को अनस्टेबल करने का प्रयास करते हैं। प्रोफेशन में भी कहीं ना कहीं फ्लक्चुएशन प्रदान करने वाले यह राहु बन जाते हैं, अप डाउन्स प्रदान करने वाले बन जाते हैं, जैसे कि स्थिति आपके साथ चल ही रही है। राहु की जब पूर्ण दृष्टि द्वादश भाव पर पड़ती है तो यहाँ पर यह हानि के कारक भी होते हैं, व्यय के कारक भी होते हैं। तो ये व्यय, व्यय को बढ़ा देने वाले और हानि प्रदान कर देने वाले भी होंगे। कहीं ना कहीं धन का खर्चा होगा, धन की हानि भी होने के ये योग बना देते हैं। यदि हम केतु की बात करते हैं तो केतु की जैसे हम बात कर चुके हैं कि जब ये दशम भाव में बैठेंगे तो आपको उच्च शिखर तक पहुंचाने वाले भी बन जाते हैं। और यहाँ से इनकी पूर्ण दृष्टि द्वितीय स्थान पर, चतुर्थ स्थान पर और षष्ठम स्थान पर पड़ रही है। केतु की जब यहाँ पर द्वितीय स्थान पर दृष्टि पड़ती है तो ये धनी बना देने वाले होंगे, धन की मात्रा को बढ़ा देने वाले होंगे, धन की स्थिति को बढ़ा देने वाले होंगे, आपकी सेविंग कराने वाले होंगे। आपके घर में, परिवार में अथवा ससुराल में कोई ना कोई वैवाहिक कार्यक्रम भी कराने वाले होते हैं अथवा कोई मांगलिक कार्यक्रम भी हो सकता है। ससुराल और कुटुंब में कुछ मांगलिक कार्य होने को ये दर्शाते हैं।
केतु की जब यहाँ से पूर्ण दृष्टि चतुर्थ भाव पर पड़ती है तो ये सुख में भी कुछ वृद्धि कर देते हैं। हालांकि घर परिवार से ये दूर रखते हैं, भौतिक वस्तुएं से दूर रखते हैं, लेकिन जब आपको समय मिलेगा, जब आपकी चीज़ें बेहतर होंगी, अन्य ग्रह कंपैरेटिवली कुछ बेहतर हो जाएंगे, तो आप अपने जीवन में सुख का भी पूर्ण आनंद ले लेंगे। केतु की यहाँ से पूर्ण दृष्टि छठे भाव पर पड़ रही है, यहाँ पर रोग, ऋण और शत्रु को बढ़ाने वाले होंगे, आपकी जॉब को भी सुरक्षित कर देने वाले ये बन जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में केतु कुछ बेहतर रिजल्ट प्रदान करने वाले हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जहाँ जहाँ भी इनकी दृष्टि पड़ती है वहाँ पर चिंता तो अवश्य कराते हैं, चाहे धन संचय की आपको चिंता हो, या फिर आपको अपने परिवार की चिंता हो, अपने उनमें सुख की चिंता हो, या फिर आपको अपने रोग, ऋण और शत्रुओं की चिंता हो, या अपना जॉब की चिंता हो, इस परिप्रेक्ष्य में यह चिंता प्रदान करने वाले बन जाते हैं। देखिए, जैसे हम बार बार जॉब की बात कर रहे हैं, यदि हम आपके बिजनेस की बात करें, आप जॉब होल्डर नहीं हैं, you are a businessman, तब भी वही स्थितियां रहेंगी। आप वो जो फ्लक्चुएशंस होंगे वो आपके बिजनेस में होंगे, नौकरी में ना होके बिजनेस में होने रहेंगे। आप अपने कंप्यूटर से परेशान रहेंगे, आपके कंप्यूटर आपके खिलाफ षड्यंत्र करेंगे, तो उसी तरह की स्थितियाँ जनरेट हो जाती हैं। लेकिन ओवरऑल यदि बात करें तो जैसे कि जॉब वाले को परेशानी होगी, वैसे ही बिजनेस वालों को भी परेशानी उत्पन्न होती है इन इफेक्ट्स के कारण। हमने यहाँ पर मुख्य मुख्य ग्रहों की आपसे बात कर ली। अब इसके अलावा यदि हम बात करें आपसे चंद्रमा की, शुक्र की, सूर्य की, मंगल की अथवा बुध की, तो ये सभी ग्रह एक महीने के अप्रॉक्स अपना स्थान परिवर्तन कर लेते हैं, राशि परिवर्तन कर लेते हैं। जैसे चंद्रमा सवा दो दिन में ही कर लेता है, सूर्य एक महीने में ही कर लेता है, बुध और शुक्र सत्ताईस अट्ठाईस दिन में कर लेते हैं, मंगल भी एक महीने के पश्चात अपना स्थान परिवर्तन कर लेते हैं। तो ये जो समय होता है ना, बहुत शॉर्ट टर्म का समय होता है। जब हम वार्षिक राशिफल की गणना कर रहे होते हैं ना, तो उसमें संभव नहीं हो पाता है कि इनकी भी हम गणना कर पाएँ, क्योंकि यदि हम करेंगे तो वीडियो बहुत लंबे हो जाएंगे। लेकिन हाँ, यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है, आप हमें कमेंट करते हैं, अपना फीडबैक प्रदान करते हैं, आपके द्वारा पसंद किया जाता है, तो भविष्य में हम मासिक राशिफल अवश्य आपको प्रदान करेंगे, जिससे कि प्रत्येक ग्रह की हम माइन्यूटली बात आपसे कर पाएँ और सूक्ष्मता के साथ दिनों में भी आपको प्रेडिक्शंस प्रदान कर पाएँ। ये जो स्थितियां हैं हम आपके सामने प्रत्यक्ष रूप से महीने के हिसाब से रख पाएँ। तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो ये चीज़ हमें ज़रूर सूचित करें, इसके बारे में हमें ज़रूर सूचना दें। और यदि आपको पसंद आता है तो अपने नियरेस्ट और डियरेस्ट को भी ये वीडियो अवश्य प्रेषित करें, जिससे कि वह भी इस वीडियो से और इस भविष्यफल से लाभान्वित हो सकें। नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाओं के साथ हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।